आज के इस वीडियो में आपकी जो कक्षा 10 की हिंदी है, उसकी जो वार्षिक परीक्षा 2022 की है, उसके लिए क्षितिज भाग से 17 अंक के जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और एक बात आपको मैं पक्के विश्वास के साथ कहता हूं कि इन प्रश्नों के अतिरिक्त आपकी वार्षिक परीक्षा में एक भी प्रश्न रॉन्ग नहीं जाएगा। और साथ ही साथ ये ये उत्तर है, ये उत्तर इस तरह के मैंने बनाए हुए हैं कि आपको सिर्फ पढ़ने में ही याद अच्छे से हो जाएंगे। चलिए जल्दी से हम देखते हैं उन महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तरों को। सबसे पहला जो प्रश्न है आपका, पद्य साहित्य से आप क्या समझते हैं, तो इसका आंसर आप यहाँ से ले लीजिएगा। स्क्रीनशॉट आप जल्दी से लेते चलिएगा ताकि आप इन्हें आसानी से याद भी कर सकें। अगला है भक्ति काल की दो विशेषताएं, तो यहाँ से आप याद रखिएगा कि भक्ति भाव से ओतप्रोत काव्य और गुरु की महिमा का वर्णन, ये भक्ति काल की दो विशेषताएं हैं। तीसरा जो महत्वपूर्ण आपका प्रश्न है वह हंड्रेड परसेंट आपका परीक्षा में आएगा, छायावाद की दो विशेषताएं। तो यहाँ पर मैंने चार विशेषताएं दे दी है, व्यक्तिवाद की प्रधानता, श्रृंगार की भावना और नारी के प्रति नवीन भावना और अज्ञात सत्ता के प्रति प्रेम। ये है आपकी छायावाद की कोई भी दो विशेषताएं आप इनमें से लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, और इसके बाद में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ भी आपका परीक्षा में आने की इसकी हंड्रेड परसेंट चांस है कि भक्ति काल के प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं बताइए कोई दो। देखिए ये सारे जो इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं आपके दो अंक के अभी चल रहे हैं, ठीक है। तो तुलसीदास भक्तिकाल के, देखिए भक्तिकाल का मतलब क्या है, जहाँ पर भक्ति हुई, तो सिंपल सी बात है, तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास। तुलसीदास की जो रचना है रामचरितमानस है, सूरदास की आपको सूरसागर लिख सकते हैं, कबीरदास का आप लिख सकते हैं बीजक। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। चलिए अगला देखते हैं, तो ये अगला है आपका छायावाद के प्रमुख दो कवि लिखना है और उनकी रचनाएं। देखिए तो छायावाद के जो प्रमुख दो कवि है वहाँ है जयशंकर प्रसाद और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा। चलिए ठीक है, दो कवि पूछे थे मैंने, तीन बताए आपको। जयशंकर प्रसाद का आप याद रखिएगा कामायनी, लहर झरना, आंसू, ये इनकी रचनाएं हैं, तो आप लिख सकते हैं कामायनी और आंसू। इसका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का लिख दीजिएगा अनामिका और परिमल, महादेवी वर्मा का लिखिएगा निहार और रश्मि, ठीक है। अगला आपका जो महत्वपूर्ण प्रश्न है वहाँ छठा प्रश्न है कि गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है, यानी गोपियों के द्वारा जो उद्धव है उसको भाग्यवान कहा, उसमें कौन सी बात निहित है। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर है कि उद्धव श्री कृष्ण के पास रहते हुए भी उनसे प्रेम नहीं कर सके हैं। जो श्री कृष्ण के पास रहे उद्धव जी, उसके बाद में भी उनसे प्रेम नहीं हुआ, इसलिए गोपियों को वे भाग्यहीन लगते हैं, भाग्यशाली नहीं। क्योंकि व्यंग क्या है इसमें, गहराई क्या बात छिपी हुई है कि वह श्री कृष्ण के पास थे, जिसके बाद भी उन्हें श्री कृष्ण से प्रेम नहीं हुआ, इसलिए गोपियों को वे भाग्यहीन लगते हैं। यही व्यंग भाग्यवान कहने में व्यक्त किया गया है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि विपरीत लक्षण में भाग्यवान का अर्थ क्या है? भाग्यहीन। तो उद्धव जी को वो भाग्यवान नहीं कह रही है, क्या बता रही है? भाग्यहीन। अगला जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका वहाँ है सातवां कि सूरदास की की काव्यगत विशेषताएं लिखिए। देखिए ये तो आप हंड्रेड परसेंट करिएगा ही सही कि सूरदास की काव्यगत विशेषताएं, तो यहाँ पर मैंने सूरदास की काव्यगत विशेषताएं लिख दी है। प्रेम की एक निष्ठा व दृढ़ता, दूसरा है निरंतर भगवान का नाम स्मरण और मन की एकाग्रता। दो विशेषताएं पूछी थी, तीन यहाँ पर लिख दी गई है कि प्रेम की एक निष्ठा व दृढ़ता, निरंतर भगवान का नाम स्मरण करना और मन की एकाग्रता। अगला जो आठवां आपका मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है कि सूरदास का भाव पक्ष लिखते हुए दो रचनाओं के नाम लिखिए। देखिए जो भी ये सूरदास से संबंधित और तुलसीदास जी से संबंधित जो भी आपके महत्वपूर्ण प्रश्न है यहाँ पर है, ये तो हंड्रेड परसेंट आपके इनको में से एक प्रश्न जरूर आएगा। आप परीक्षा के दिन इस बात को जरूर मिला लीजिएगा और आप जरूर बाद में कमेंट कर दीजिएगा कि परीक्षा में आया है, मेरी बात सौ परसेंट सत्य निकली या गलत निकली। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। तो सूरदास जी का जो भाव पक्ष है वहाँ सिंपल सा है कि सूरदास जी श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। श्री कृष्ण के, देखिए मैं याद भी आपको करवाता जा रहा हूँ, आप केवल सिर्फ ध्यान से देखिए। एक चीज़ तो आपको देना ही पड़ेगा, वो भी ध्यान, और बिल्कुल ध्यान से समझेंगे तभी तो जाकर आपके अधिक से अधिक अंक प्राप्त होंगे। एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरा सिर्फ यूट्यूब चैनल ही नहीं है, मेरी ऑफलाइन कोचिंग भी है। उन बच्चों की कॉपी में से ही मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। आप निश्चिंत रहिए, मेरी कोचिंग से हर साल छियानवे परसेंट, पंचानवे परसेंट, नाइन्टी से ऊपर परसेंटेज के बच्चे टॉप करते हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, आपको कोई झूठा दिलासा नहीं दिलाया जाएगा। आपको जो भी जानकारी दी जाएगी सटीक दी जाएगी। मैं हर यूट्यूबर की तरह ऐसा सिर्फ नहीं कहूँगा कि चार प्रश्न रट लो और यही वार्षिक परीक्षा में आएंगे। देखिए थोड़ा सा मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, कुछ ज़्यादा चीज़ रहेगी तभी जाकर तो आपको अधिक से अधिक अंक मिलेंगे। पर हाँ, ये हंड्रेड परसेंट है कि मैं जो ये प्रश्न बता रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट आपके वार्षिक पेपर में आएंगे। आप पेपर के दिन मिला लेना इस बात को, आप भले आप आज विश्वास ना करें। देखिए तो भाव पक्ष क्या है, सूरदास जी श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे, उनके काव्यों में भावों का सागर लहरा रहा है। जो सूरदास जी कृष्ण के कैसे हैं, अनन्य भक्त हैं, उनके काव्यों में भावों का सागर लहरा रहा है। इन्हें वात्सल्य रस का सम्राट भी कहा जाता है। तो ये कभी-कभी ये भी पूछ लेते हैं एक नंबर में कि वात्सल्य रस का सम्राट किसे कहा जाता है, तो सूरदास जी को। इनकी रचनाएं भी इसी प्रश्न में आपको पूछी गई है, तो सूरसागर, सुरसारावली, साहित्य लहरी। और जो नौवां प्रश्न है आपका, उसमें पूछा है कि महाकवि सूरदास जी का साहित्य में स्थान निर्धारित कीजिए। देखिए हर साल कैसा रहता था कि एक बार सूरदास जी का पूछ लेता था कि रचनाएं, साहित्य में स्थान। अब इस साल अलग अलग प्रश्न बनाए गए हैं क्योंकि दो नंबर का आपका कवि परिचय हो गया, पहले चार नंबर का आया था। तो देखिए सूरदास जी का साहित्य में स्थान, भाव सौंदर्य की दृष्टि से सूरदास जी का स्थान कैसा है? सर्वोपरि है। कैसा स्थान है सूरदास जी का? भाव सौंदर्य की दृष्टि से सूरदास जी का साहित्य में कैसा स्थान है? सर्वोपरि है। इनका वात्सल्य वर्णन किस तरह का है? अद्वितीय है। और सूरदास जी को वात्सल्य रस का क्या क्या माना जाता है? सम्राट माना गया है। अब अगला आपका जो दसवां प्रश्न है वह है गोस्वामी तुलसीदास जी की दो रचनाएं लिखिए और उनकी काव्यगत विशेषताओं का भी वर्णन कीजिए। तो देखिए तुलसीदास जी की दो रचनाएं हैं, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, पार्वती मंगल, जानकी मंगल। कोई भी दो आपको याद रखना है तो ये सिंपल सी बात, रामचरितमानस तो सब हर एक बच्चा बच्चा जानता है। आप दोहावली, गीतावली, हनुमान अनुष्ठान या फिर पार्वती मंगल, जानकी मंगल, दोनों में से एक कर लीजिएगा। पार्वती मंगल, जानकी मंगल हो गई रचनाएं। चलिए इसी में आपसे पूछा है कि काव्यगत विशेषता भी इनकी आपको बतानी है। ये तो मिस्टेक से यहाँ पर उत्तर डल गया, ये उत्तर क्रमांक आपका दस का ही है। तो तुलसीदास जी ने अवधी एवं वज्र दो, ब्रज दोनों ही भाषाओं का में काव्य की रचना की है। किस भाषा में इनने काव्य की रचना की? तो अवधी और ब्रज भाषा दोनों में ही काव्य की रचना की है। इनके काव्य में चौपाई, दोहा, सरोटा, हरिगीतिका आदि अनेक छंदों का प्रयोग हुआ है। तो ये हो गई इनकी काव्यगत विशेषताएं। अगला जो आपका ग्यारहवां प्रश्न है, इसमें पूछा गया आपसे कि गोस्वामी तुलसीदास के काव्य का भाव पक्ष और हिंदी साहित्य में इनका स्थान बताना है। तो आपको भाव पक्ष, ये रहा आपका ग्यारहवें का आंसर। तुलसीदास जी का जो भाव पक्ष है, तुलसीदास जी भाव जगत के सम्राट हैं। उनकी रचनाओं में धार्मिक, सामाजिक, कैसे है कि तुलसीदास जी भाव जगत के सम्राट हैं, उनकी रचनाओं में धार्मिक, सामाजिक और दार्शनिक भावों का सागर लहराता है। फिर इसके बाद में आ जाएगा इनका साहित्य में स्थान। तुलसीदास जी का साहित्य में स्थान सर्वोपरि है। इन्होंने जो हमें धार्मिक ग्रंथ यानी कि रामायण उपलब्ध कराया है, इसके लिए ये सदा ही अमर रहेंगे। तो सिंपल सा आप स्क्रीनशॉट इनके जरूर लेते चलिएगा। चलिए इसके बाद में आपका जो बारहवां क्वेश्चन है वह है जयशंकर प्रसाद की काव्यगत विशेषताएं आप, आपको बतानी है। तो ये रही आपकी जयशंकर प्रसाद की काव्यगत विशेषताएं। क्या है कि छायावादी काव्य धारा के कवियों में प्रसाद जी का नाम शीर्षस्थ है, यानी सबसे ऊपर है। किसमें? कि छायावादी काव्य धारा में कवि के कवियों में प्रसाद जी है, उनका नाम कैसा है? सबसे ऊपर है। प्रसाद जी ने अपने काव्य में प्रकृति प्रकृति प्रेम, नारी सौंदर्य का सूक्ष्म चित्रण और दुख और वेदना और देश प्रेम आदि का भावपूर्ण चित्रण किया है या इनके काव्य में इनका वर्णन हुआ है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर, जो था आपका जयशंकर प्रसाद की काव्यगत विशेषता है।
अब क्वेश्चन नंबर जो आपका तेरह है, जयशंकर प्रसाद के काव्य का भाव पक्ष स्पष्ट कीजिए। तो चलिए तेरहवा प्रश्न का जो स्पष्ट कीजिएगा, किसका? जयशंकर प्रसाद जी का भाव पक्ष। तो यहाँ से आप लिख लीजिएगा। इस तरह से मैं यदि बोल बोल कर बताऊंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा बन जाएगा। तो आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप पढ़ लीजिएगा और अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा, विश्वास कीजिएगा, यही वार्षिक परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आपका पेपर इसी में से बनेगा। चलिए इसके बाद में अगला है तेरहवा प्रश्न तो हो गया आपका, और चौदहवा नंबर पर प्रश्न है आपका, आधुनिक हिंदी साहित्य में जयशंकर प्रसाद जी का क्या स्थान है। तो ध्यान से देखिए, उत्तर क्रमांक चौदह है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ भी है, आपको निश्चिंत रहिएगा, प्रश्न ले लीजिएगा। और ये यहाँ से ये उत्तर लिखा है आपका, प्रश्न चौदह का आंसर है ये। तो ये साहित्य में स्थान, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। चलिए अगला जो आपका महत्वपूर्ण प्रश्न है, निराला जी के काव्य का भाव पक्ष एवं कला पक्ष लिखिए। यानी कि सूर्यकांत जो त्रिपाठी निराला जी है उनका भाव पक्ष लिखना और कला पक्ष आपको लिखना है। ये है आपका प्रश्न पंद्रह। देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप प्रश्नों का। तो पंद्रहवें का उत्तर आपका ये यहाँ पर है, भाव पक्ष और कला पक्ष, ठीक है। अब इसका स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। और इसी के नीचे आपका जो उत्तर क्रमांक सोलह है, देखिए प्रश्न सोलह पढ़ लीजिए पहले कि निराला जी की दो रचनाएं लिखिए और हिंदी साहित्य में उनका स्थान स्पष्ट कीजिए। तो ये आपकी उनकी दो रचनाएं होगी, अनामिका और परिमल। चलिए इसके बाद में इनका साहित्य में स्थान ये रहा है सूर्यकांत त्रिपाठी जी का साहित्य में स्थान, ठीक है। अब जो आपका प्रश्न क्रमांक सत्रह है वह है उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है। तो ये देखिए इसका आंसर ये है कि उद्धव के व्यवहार की तुलना कड़वी ककड़ी, तेल की गागर, कमल के पत्तों आदि से की गई है। चलिए महत्वपूर्ण प्रश्न था ये। इसके नीचे आपका जो अठारहवां प्रश्न है वह है गोपियों ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उल्हाने दिए हैं। तो ये इसी का आंसर देखिए, ये ये जो आंसर सत्रह इसी को अपने घुमा फिरा कर इसका आंसर बना देना है कि गोपियों ने कमल के पत्तों, तेल की गागर और कड़वी ककड़ी आदि का उदाहरण उदाहरण देकर उद्धव को लेना दिए हैं। वे कृष्ण से प्रेम ना कर पाने वाले उद्धव को भाग्यहीन मानती है, क्योंकि उद्धव जी के किसके पास थे, कृष्ण के पास भी हो रहते हुए भी उनसे प्रेम ना कर सके, इस कारण से गोपियाँ उन्हें क्या नहीं रही है, उनका मजाक उड़ा रही है। चलिए अब उन्नीसवां जो प्रश्न है आपका यहाँ है, उद्धव द्वारा दिए गए योग के संदेश ने गोपियों की विरह अग्नि में घी का काम कैसे किया। चलिए उन्नीसवें प्रश्न का आंसर आप यहाँ से लिखिएगा।
ठीक है, वीडियो लंबा बन रहा है इसलिए मैं अब जल्दी जल्दी बता रहा हूँ। ये आपका देखिए यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सारे पहले देखिए, पहले तो पेपर का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये देखिए इसमें से बनेंगे, हो गया इकतालीस प्रश्न तक। चलिए इसके बाद में मैं अब डायरेक्टली आपको आंसर बता रहा हूँ, वैसे तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। तो ये देखिए ये है बीसवा का आंसर, प्रश्न में आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये रहा आपका इक्कीसवा का आंसर, ये रहा आपका बाईसवां का उत्तर। जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये देखिए यहाँ पर ये प्रश्न क्रमांक तेईस, तेईस के बाद में अब ये रहेगा आपका, देखिए तेईस के बाद में किसका आएगा चौबीस। तो ये स्क्रीनशॉट आप सीरियल बाय सीरियल लिखिए ताकि आपके जो स्क्रीनशॉट के जरिए भी आप प्रश्न का आंसर पकड़ लेंगे। ये रहा आपका चौबीसवां प्रश्न कि लक्ष्मण ने योद्धा की विशेषताएं क्या बताई। तो योद्धा देखिए धैर्यवान होता है, वह कभी अपनी वीरता का वर्णन यानी कि अपना मुंह से उसकी बड़ाई नहीं करता है, वीर पुरुष किसी को अपशब्द नहीं बोलते। बहुत ही सिंपल है। देखिए थोड़ा सा समय का अभाव है, वीडियो बहुत लंबा बन रहा है, इसी कारण जल्दी जल्दी, नहीं तो मैं इसी वीडियो में आपको सारे क्वेश्चन के आंसर भी याद करवा देता, ठीक है। चलिए पच्चीसवें का आंसर आप यहाँ से लिखिएगा। सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है आपके लिए यहाँ वीडियो, और यहाँ निश्चिंत रहिए ये ऑफलाइन हमारी जो कोचिंग है उनके बच, बच्चों की कॉपी में से ही वीडियो बना रहा हूँ, तो समझ सकते हैं कि ये कोई फेक आपके लिए वीडियो नहीं बनाया जा रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ से ये प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, सत्ताईस के बाद में यह आपका अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद में ये आपका प्रश्न क्रमांक उनतीस का उत्तर रहेगा यहाँ से। और देखिए उत्तर क्रमांक उनतीस का जो आंसर है यहाँ से यहाँ तक पहले तो, और इसके बाद में ये इसका शेष बचा हुआ भाग कॉपी में नहीं रह पाया तो आंसर देखिए यहाँ पर ही। फिर ये देखिए यहाँ पर नंबर भी डले हुए हैं, निश्चिंत रहिएगा आप, ठीक है। यहाँ ये प्रश्न क्रमांक तीस जो आपको मैंने पहले ही बता दिए सारे प्रश्न, उनके सभी के ये आंसर है। चलिए तीस के बाद में यहाँ आपका हो गया प्रश्न इकतीस, इकतीस के बाद में ये आपका बत्तीसवां प्रश्न का आंसर यहाँ से लिखिएगा। इसी के नीचे आपका है तैंतीस, तैंतीस के बाद में ये आपका चौंतीसवें का आंसर, और इसका कुछ शेष बचा हुआ भाग यहाँ पर है ये चौंतीस का, तो यहाँ से लिखिए। इसी के नीचे आपका ये है उत्तर क्रमांक पैंतीस, यहाँ पर नंबर डले हुए हैं, ध्यान से देखिएगा आप। और ये पैंतीस के बाद में ये रहा आपका छत्तीस, छत्तीस के बाद में आपका ये अगला है यहाँ पर है ये सैंतीस, और नीचे इसी के नीचे है आपका उत्तर क्रमांक अड़तीस, और अड़तीस के बाद में ये है आपका उत्तर क्रमांक उनचालीस, ठीक है। उनचालीस के बाद में ये है आपका उत्तर क्रमांक चालीस, चालीस के बाद में ये है आपका उत्तर क्रमांक इकतालीस, ठीक है। तो इस तरह मैंने सारे प्रश्न जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं आपके, जो आपका वितान है उससे जो भी आपके इम्पोर्टेंट प्रश्न बने उन सभी प्रश्नों का मैंने आपको बड़े ही बारीकी से इसका सॉल्यूशन उपलब्ध करवाया है। चलिए अब इसके बाद में इसके जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हैं, वह वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपका आएंगे सात। ध्यान से देखिए, देखिए दो दो अंक के तीन प्रश्न हो गए, चार अंक का एक प्रश्न हो गया, और इसके बाद में जो आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, देखिए चार अंक का जो प्रश्न है आपके संदर्भ प्रसंग व्याख्या, ठीक है, एक संदर्भ प्रसंग व्याख्या आ जाएगी, तो वो भी मैं अभी आपको बता रहा हूँ। उसके पहले आप वस्तुनिष्ठ प्रश्न का स्क्रीनशॉट लीजिए। तो देखिए ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके यहाँ से आरंभ हो रहे हैं, यहाँ से, ठीक है, इनका मैंने टिक मार्क भी है, ये इनके आंसर है, आप अच्छे से कंप्लीट कीजिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद में ये आपके सातवें से लगा के तेरह हो गए हैं, इसके बाद में तेरह से नीचे उन्नीस तक, उन्नीस के बाद में यहाँ पर ये है आपके, देखिए इसके अलावा रोंग एक परसेंट भी नहीं आएगा, ये हंड्रेड परसेंट आपकी गारंटी है, ठीक है, हमारी यहाँ से आपको दी जाएगी। चलिए इसके बाद में ये अट्ठाईस के बाद में यहाँ तक बत्तीस तक, इसके बाद में तैंतीस से लगाकर फिर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान के बाद में आपका जाएगा ये शेष बचे हुए रिक्त स्थान, सही जोड़ी, सही जोड़ी हो गई, सही जोड़ी के बाद में आपका ये जोड़ी और ये एक वाक्य में उत्तर चौबीस, और ये बचे हुए शेष सत्य और असत्य, और इसके बाद में ये इसके बचे हुए शेष भाग सत्य सत्य का, और इसी के नीचे जो है आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो छः है, इसका जो मैंने सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न बताए, एक बार और उनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पेपर का इसी में से बनेगा। और यहाँ पर ये, और इसके बाद में जो आपका चार अंक का प्रश्न है, वहाँ चार अंक का प्रश्न यहाँ से बनेगा, ठीक है। तो एक तो ये उधो तुम तो हो अति बड़भागी, मैं इसके आंसर अभी आपको बता भी रहा हूँ। इसके बाद में ये हमारो तो हरी लकड़ी, ये करेंगे। इसके बाद में आपका यहाँ से ये चौथा, तो बादल गरजो, अटरई, छाया मत छूना और माँ ने कहा पानी में झाँक कर। ये देखिए इन सबका स्क्रीनशॉट है। अब इनके हम आंसर देख रहे हैं सीरियल बाय सीरियल। चलिए संदर्भ प्रसंग व्याख्या वाला जो इम्पोर्टेंट है, आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ये संदर्भ हो गया, ये प्रसंग हो गया है, प्रसंग के बाद में यहाँ से इसकी व्याख्या हो गई, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर इसकी व्याख्या है। और ये दूसरे नंबर का जो था आपका हमारे हरी हरी लकड़ी वाला, ये भी आपका इम्पोर्टेंट है। देखिए इन दोनों में से एक आ जाएगा, आप तो हंड्रेड परसेंट देख लीजिएगा, बाकी आप दूसरे याद भी नहीं करेंगे तो भी चलेगा, पर इन दोनों को कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में ये दूसरा जो आपका नाथ शंभुन भंजनिहारा वाला, इसका यहाँ से ये व्याख्या इसकी। अब आपका ये चौथा जो प्रश्न है मधुप गुण वाला संदर्भ प्रश्न व्याख्या के लिए, तो यहाँ इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद में ये इसका बचा हुआ शेष भाग, और इसी के नीचे आपका ये बादल गरजो वाला, यहाँ से स्क्रीनशॉट इसका लीजिएगा। और अब इसका आंसर संदर्भ प्रश्न व्याख्या, तो ये इसका संदर्भ प्रसंग व्याख्या, ठीक है। और इसी के बाद में आपका जो क्वेश्चन नंबर सात है छाया मत छूना वाला, तो यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और ये अंतिम आपका संदर्भ प्रसंग के लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न, माँ ने कहा पानी में झाँक कर का, तो ये यहाँ से आप यहाँ तक इसका आंसर लिख दीजिएगा। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और हंड्रेड परसेंट देखिएगा आप, पेपर इसी में से बनेगा, आप निश्चिंत रहिए, विश्वास रखिए। अगले वीडियो में हम इसके जो शेष बचे हुए इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं उन सभी का सॉल्यूशन करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक आप इन्हें अच्छे से कंप्लीट कीजिए और जल्दी जल्दी कीजिए, आप अधिक से अधिक अंक प्राप्त करें। इस चैनल का यही उद्देश्य।